अगले खबर उदेपूर वाठी से है वन्वेभाग की तरव से वन्ने जीवो की गन्ना हेतू जहां वाटर पॉइंट बनाए गए थे वहाँ वन्वेभाग की टीमों द्वारा वन्ने जीवो की गन्ना की गए ओदेपुर्वाजी वन्वेभा के रेंजर रनवीर सिंग शिखावत ने जानकारी देती भी बताया कि पिछली बार की अपेक्षा इस पार वन्य जीवों में बडोतरी देखने को मिली है गार्ड विनौत कुमार यादों ने बताया कि मंसा माता मंदिर के उपर घनी पहाड़ियों में वाटर पॉइंट बना कर वन्य जीवों की निगरानी रखी गई लेकिन पैंथर की दहार तो सुनी तो दूर जगा से उसकी आँखों की चमक भी दिख रही थी लेकिन वाटर पॉइंट में नहीं आया ना है सिसेटिवी कैम्ड में कैद हुआ चारादमी रात्री भर निग्रानी करते रहें, CCTV कैमरे में रात्री का कोई भी जानवर कैद नहीं हुआ, मिला दिन के ही जानवर मिले हैं और काली बेरी खोग वाटर पॉइंट पर विजे सिंग कैटल गार्ड ने बंद गार्डी कर निगरानी की लेकिन पैंत्रों की दहार से पहाड गुंट रहा था वाटर पॉइंट पर नजर नहीं आये पुराने खोग बालाची मंदिर मंसा माता जाने वाले रास्ते के वाटर पॉइंट पर सेसिटीवी कैमरा लगा हुआ था वनपाल सत्यवीर सिंग मीना ने बताया कि बाला सी मंदिर से उपर बैट कर रात पर निगरानी करते रहे लेकिन कोई बड़ा जानवर नजर नहीं आया बागफुली वनचोंकी पर गार्ड शेबु सिंग शेखावत ने बताया कि वाटर पॉइंट पर तीतर मौड नेलगाये जंगली बिलाई घरगोश सहीत कहीं छोटे जानवर ही दिखाई दिये हैं वनपाल सहाइक सुरेश मिर्दा ने बताया कि इस पार खोह में बिहारी जोहोडी वाटर हॉल के नई वाटर पॉइंट पर रात भर निगरानी रखी जिसमें छोटे जानवर ही नजर आए और बड़ा वीजू ग्यारा और रोजड़ा नील गाय 32 और शेइच है और यह जो बड़ सोपरे है तेरा और मोर है 32 और कड़ा ती तरह 22 कुल कितने सम्तिंग कितने हैं यह जो पासुपक से है सो से उपर है और कितने संग्या बड़ी है बड़ी है 20-25 कितने लोगों की डूटी लगा रहे थी है और कितने कब लगाई थी यह यहां पर दो आजली डूटी है अधिन आधिक मेरे है और एक मूल सीमिजिए सुबह से कल नियुक शुबह के लिए और आज़ मेरे दोटी है यह फटारीक शुबह आति बैकितने आज रात और दूर रहेगे आज इसे पार दो है पारत लिए आज ओगे है कर दो कर दो